अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, चिड़ियाघर की सैर, ये लेसन हमारा शुरू है और मैंने आपको लगभग ये लेसन यहाँ तक हमारा हो चुका है, थोड़ा सा ही बचा है है ना? और हमने इसमें देखा कि चिड़ियाघर कैसा होता है और लास्ट में हमने देखा था कि चिड़ियाघर में जो ये चिड़ियाघर गए बच्चे तो यहाँ पर जो है चार तालाब है है ना? और चार तालाबों की वजह से यहाँ पर प्रवासी पक्षी आते हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स दूसरे मुल्कों से उड़कर यहाँ पर आते हैं। उनको ये जगह बड़ी पसंद आती है, इसलिए वो हर साल यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जो है रहते हैं तालाबों के किनारे। और तालाबों के किनारे रहने के बाद वो अपनी नीड बनाते हैं। नीड बोलते हैं घोंसलों को, ये है ना, घोंसले, अपने घोंसले बनाते हैं, उसमें अंडे देते हैं, है ना, और फिर उसमें से बच्चे वगैरह निकल के और फिर वो बड़े करते हैं वहीं पर बच्चे अपने, और वापस अपने देश लौटते हैं। ऐसा ये साइकिल हमेशा चलता रहता है। खैर, तो यहाँ तक हमारा हुआ था, यहाँ तक आपको समझ समझ में आया होगा। तो अब हम आगे चलते हैं बेटा, लास्ट पैराग्राफ है, आप देखिए, सुनिए और पढ़िए भी और समझिए भी, ओके। चलिए, हम बहुत थक गए थे, तीन बज गए थे। हाँ, थकान हो गई है, बच्चे घूम करके बहुत थक गए हैं। इतना बड़ा एरिया होता है चिड़ियाघर का, बहुत एक बड़ा एरिया होता है और एक एक जानवर के लिए बड़े बड़े बाड़े होते हैं, बड़ी बड़ी जगह होती है। जो बच्चे गए होंगे उनको तो पता ही है, जो बच्चे नहीं गए हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि अभी <clears throat> वैसे तो कई बार मेरा जाना हुआ, लेकिन फ़िलहाल अभी पिछले ही हफ्ते मैं हैदराबाद गया था और वहाँ पर ज़ू भी गया और वहाँ पर मैंने देखा कि अरे बाप रे, बहुत ही बड़ा एरिया। लेकिन आजकल सहूलत ऐसी कर दी इन लोगों ने कि ज़ू वालों ने कि एक वहाँ पर गाड़ियाँ चलती हैं, ट्रेन भी चलती है छोटी सी, और छोटी छोटी वैन बनाए उन्होंने, उस वैन के अंदर वो ले जाते हैं अंदर पूरा एरिया, और जहाँ जहाँ जानवरों के बाड़े होते हैं बेटा, वहाँ वहाँ वो वैन को रोकते हैं और वहाँ पर वैन में से आप उतरो, फिर जानवर देखो, फिर वापस वो वैन वाले बिठाते हैं, फिर और दूसरी जगह ले जाते हैं। बहुत सारी बहुत सारे जानवर होते हैं, तो वो सारा एरिया फिर हमारा कवर हो जाता है। पैदल चलना तो मुमकिन ही नहीं है, हरगिज़ मुमकिन नहीं है। हम लोग गए पैदल पैदल चलिए, हमने बोले कि भाई कहाँ गाड़ी में बैठते, लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः जानवर देख पाए, आगे उससे और आगे हमारे चलने की हिम्मत नहीं थी। खैर, तो फिर गाड़ी करके जाना पड़ा। तो आप कभी जाएं ज़ू तो पैदल ना जाएं, इंशाल्लाह गाड़ी कर कर जाएं जब भी जाएं तो तो ज़्यादा बेटर हो जाएगा। खैर, ये बच्चे थक गए थे, तीन बज गए थे, है ना। हम मैम के साथ लौट आए और फिर वापस ये लोग तीन बजे घर लौट आए। लेकिन वो दिन मैं कभी नहीं भूल पाऊँगा, है ना। तुम जब आओगे तब मैं विस्तार से बताऊंगा। जब तुम यहाँ आओगे तो मैं आपको और विस्तार विस्तार मतलब और खुलासे के साथ बताऊंगा, तफसील के साथ मैं इस बात को बताऊंगा। <clears throat> शेष मिलने पर तुम्हारा दोस्त कुशना, कुशन। तो ये हुआ एक लेटर के तौर पर इसने दिया था कुशन ने, है ना, अपने दोस्त को लेटर भेजा था। ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ है, आपको समझ में आया होगा इंशाल्लाह। इसके बाद का जो हमारा है शब्दार्थ है और जो क्वेश्चन आंसर्स है, इसके बाद के वीडियो में हम लोग इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के तक के लिए अल्लाह हाफिज़।